जनपद में कुछ आपनादिक इतिहास रहा है तो उसके प्रभावी कारवाई करना, पुलिस के साथ मिल करके जो कारवाई पहले से हुई उसो कंटिन्यू करना इस विशेशकर चिकित्सा वे भाग, बेसिक शिक्षा वे भाग और नलकूप वे भाग, इनमें इंप्रूब्मेंट की जरूवत है सड़कों की हालत कुछ खराब है, उसमें भी हम काम करेंगे नमस्कार मैं अभिनेदöyle, गाजीपूर में कई सारी जंसमस्याएं हैं कई ग्रामीड छेतरों में भी जलनिकासी की समस्या है कई प्रात्मिक विद्याले ऐसे हैं जहां जाने के लिए रास्ता तक नहीं है तो कई स्कूल ऐसे हैं जिसका भवन जरजर है और उस जरजर भवन में बैठ कर बच्चे पढ़ाई करते हैं जो निसन काया करते हैं अशेख कल की कुछ पारमीटर होते हैं उसको काफी गार सद्रिप्त किया गया है लेगिन आपकी बात सही है कि इसको पूला कराएं लेकिन अफ्रोच विद्याले काता बीप्रोश को पढ़े करेंगे तो काम रहे गया उसको कुछ कूडा कराएंगे तो आप उसको मचबब करा से, तो उसको निचेज्ट दिया देया गरेए एक पहर कशीं आज व mystरी शैश्ट भी और इफ जाएहा है गाजीपूर में समस्याएं अभी अपने चरम पर हैं। बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं जिसका समाधान अब तक नहीं मिल सका है। क्या इन समस्याओं का समाधान गाजीपूर की नई डियम आरे का अखवरी कर पाएंगे। जी हाँ मंगलवार को गाजीपूर की नई डियम आरे का अखवरी ने प्रेसवार्ता की और पत्रकारों के सवालों का जबाब दिया। इन सवालों में कई महत्वपूर सवाल थे, वो सवाल सरकारी विद्याले से जुड़े हुए थे, वो सवाल जलनिकासी की समस्याओं से जुड़े हुए थे, वो सवाल प्रधानमंत्री आवास से जुड़े हुए थे कि इससे होता है, जितनी भी आप्रकेशन सहा रही है, आफिर जो मिलाकरण करने वाला अधिकारी तो गार्ट बढ़े है, इस तक तो पत्र परोशना ही है, तो मांग तो करके हमें बेजना ही पड़ेगा, इसमें उसमें क्या थारवाई की, और ऑफिसमें बैट पी कर दी या व अधितारियों से भी उसको सत्यापन कराइगे, कि वाताई में उसका निस्तारण भुआ के लिए, हलाकि ये ज़ुआ है कि जितने भी शिकायते आती हैं, हंड़र परसन निस्तारण होना संभब में कुछ शिकायते ऐसी होती हैं, जो हास के आदिसर के पामलों में, कि जितने कि जो केसे होते हैं, वो नियालों में लंबच होते हैं, कुछ, सब्जूटिस होते हैं, उसमें कई बार कोई आक्शिन प्रशासन दवाराह नहीं लियाए आजा सकता, लिकि जो भी हम लिगनी कर सकते हैं, जो किया जाएगा, और ये बात, जो शिकायत अता होती हैं, इसको हमारे समाधाता हसीन अंसारी ने गाजीपूर से एक रिपोर्ट भेजी आप भी देखें ये जिलादिकारी आरे का अख्योरी हैं गिन्नोंने जन्तबत में आने के साथ ही जनता दर्सन का कारिकरम शुरू कर दिया सबसे पहले इन्होंने 22 शिकायत करताओं की शिकायत को सुना और आसवासन दिया कि उनके शिकायत का निस्तारण जल्द ही हो जाएगा साथी उन्होंने तमाम अधिकारियों को निर्देश भी दिया कि वह जनतादर्सन के कारिकरम को प्रात्मिक्ता दे प्रति दिन दस बजे से बारा बजे तक जनतादर्सन का कारिकरम जरूर रखे गुरूवार को जिलाधिकारी ने कलेक्टर्ट परिसर का निर्चन किया वहां के कामकाश को देखा अधिकारियों को कई निर्देश दिये लेकिन कलेक्टर परिसर में दिवालों पर थूके वे गुटके को देख कर वह नराज हुए और ततकाल वहाँ पर एक नोटिस चस्पा कराया तभी उन्हें एक फर्यादी मिल गए जिनका नाम मंजू लता सिर्वास्तो है वह सचिवाले गेट पर खड़ी थी जिलादिकारी ने उनकी शिकायत को सुना उनका पेंसन अर्सों से नहीं आ रहा था जिलादिकारी ने निर्देश दिया कि तीन दिनों के अंदर इनकी समस्या का समाधान कर दिया जाए जिलादिकारी ने कई समस्याओं को तो सुना लेकिन जन्पत की कुछ ऐसी समस्याएं हैं जिसको कई जिलादिकारियों ने सुना था लेकिन उसका निवारण आस तक नहीं हो पाया तस्वीरों में जो सडक आप देख रहे हैं यह रोजा इस्थित अवास विकास कालोनी की सडक है यह एक मात्र सडक है जो उस कालोनी में जाती है लेकिन इस सडक की स्थिति अर्सों से ऐसी ही है लगतार शिकायत होती गए लेकिन इसका निवारण नहीं हुआ ये दूसरी तस्वीर फुलन पूर्सी गोड़ा गाउं जाने वाले सड़क की है इस सड़क की इस्थिती ऐसी है कि जब भी बारिस होती है तो यहाँ पानी लग जाता है ये समस्याएं जलनिकासी की वज़े से हैं कोकि इन जगहों पर जलनिकासी की समस्या है बार बार शिकायत करने के बाद भी इस समस्या का निस्तारण आस तक नहीं हो सका अब देखने वाली बात ये है कि जिला अधिकारी आरेका अखोरी इन समस्याओं का समाधान कैसे करती हैं क्या उनके आने से इन समस्याओं का समाधान हो जाएगा लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही था कि समस्याओं की कमी नहीं थी और उन समस्याओं की निदान के लिए सवालों की भी कमी नहीं थी तो क्या इन समस्याओं का निदान नई डियम आरेका अखोरी कर पाएंगी खर आरेका अखोरी ने इन सभी समस्याओं को गंभीरता से लिया और नोड भी किया और कहा है कि वो जल्द ही इन सब पर कारवाई करेंगी और जन समस्या का समाधान जल से जल करेंगी उन्होंने कहा कि हम feedback भी लेंगे कि क्या जनता की समस्याओं का समाधान वाकई में हुआ है या नहीं सबको ये संदेश है मेरा कि जन्पद में जो भी आपको समस्याओं है आप उस तक लेकर आए महिला सुरक्षा के लिए हम काम करेंगे और एक जिलादिकारी होने के नाते मैं आश्यूस करना चाहूंगे कि हमाई जन्पद की महिलाओं को कोई समस्याओं नहीं आएगी और मैं हमेशा उनके लिए अवेलेबल रहेगी अब गाजीपूर की जनता को नई डियम आरका अखावरी से काफी उम्मीदे हैं देखने वाली बात यह है कि अपने कारिकाल में आरका अखावरी गाजीपूर के समस्याओं का कितना समधार कर पाती है अन्यमहत्पूर खबरों के साथ आपके बीच फिर हाजिर होंगे तब आता है कितने हाने का झाली में रह एका एके पाति झाली पहन दिसंद体 है कि अपने हैंंब का एकितन है जड़ी जयू आफूर में आ कितना स 思फ़पूर्शर का हैं ट्यूर खवयक हैं तργश झा हैं तलिहकाने को और समस्यादोर की अबदने हैं खिए